प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी आज स्टॉक होम में प्रथम भारत नौर्डिक सम्मिलन में हिस्सा लेंगे जिसका आयोजन भारत और स्वेडन ने मिल कर किया है सभी नौर्डिक देश, स्वेडन, डेनमार्क, फिनलैंड, आइसलैंड और नौर्वे की राष्ट्र प्रमुक इस सम्मिलन में शिर्कत करेंगे इन पांच देशों से इस नौर्डिक समिट के तौर से एक सिमिलर अप्रोच से इनसे इंगेज कर रहे हैं पहले बार और इनसे हम ये चर्चा करेंगे कि ये इंडिया के डेवलप्मेंट प्रोग्राम्स में कैसे मदद करेंगे जैसे मेकिन इंडिया है या स्किल इंडिया इसके अलावा नॉर्डिक देशों के प्रमुखों के साथ दुइपक्षिये मुलाकाते भी होंगी, इसमें तक्नीक, निवेश और रक्षा शेत्र में सहयोग और साजेदारी बढ़ाने पर चर्चा होगी Denmark is particularly strong in certain sectors, which is renewable energy, maritime and shipping, agriculture and food processing, they are also very strong in water, water recycling, water conservation, so these are some of the unique advantages that Denmark has, and the Nordic Summit will provide a platform for Denmark to transfer the technical know-how and accelerate their investments in India भारत उत्री यूरोप के देशों यानि Nordic देशों से सहयोग तराश्र और दूसरे अंतराश्रिये मंचों पर सहयोग चाहता है भारत के इन देशों के साथ बहुत अच्छे संबंद रहे हैं, लेकिन भारत इसी और मजबूत बनाना चाहता है साथ ही भारत धाचागत विकास, नवाचार और रक्षा शेत्र में स्वीडन को प्रमुक साजेदार बनाना चाहता है इस्वेशा बनाना चाहता है भारत और स्वेडन के विपारिक रिष्टों की बात करें तो दोनों के बीच 1 अरब 80 करोर डॉलर का सालाना कारोबार होता है साल 2170 स्वेडिश कंपनियों ने भारत में एक अरब 40 करोर डॉलर का निवेश किया है वहीं 70 भारतिय कंपनियों ने भी स्वेडन में अपनी मुझूद की दर्श कराई है भारत और नॉर्डिक देशों के बीच 2016 सत्रा में 5 अरब 30 करोर डॉलर का व्यापार हुआ है